दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने को बताने वाला हूं कि आप अपने Android फोन की कोलर स्क्रीन के वाल पेपर को किस तरह से चेंज कर सकते हैं क्योंकि आपको पता है कि आपके पास जब भी कोई कोल आता है या आप किसी परसंट को कोल लगाते हैं तो वहाँ पे एक सिंपल सी स्क्रीन आती है इस्ट्रोल कर लेना है तो मैंने उस एप्लिकेशन को अल्रेडी इस्ट्रोल के हुआ तो चली मैं उसको आपको ओपन करके दिखा देता हूँ तो जैसी आप इसको फर्स्ट बार उपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा अब यहां पर आपको जो कंटीनीू का बटन मिलता है सिंपले आपको कंटीनीू पे टेप कर देना है और जैसे आप continue पर टेप करेंगे तो आपसे कुछ permission मागएगा इन permission को आपको one by one यहाँ से आपको allow करना होगा तो चली जैसे की phone and contact तो यहाँ पर हम set पर टेप करते हैं और यहाँ से permission को allow कर देते हैं चली इसको allow करते हैं और इसके बाद हम यहाँ से इसको बेख ले लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपके समने कुछ इस तरह का interface देखने को मिलता है अब यहाँ पर आपको करना क्योंगा दोस्तों कि अगर आप इसके default वाले wallpaper यूज़ करना चाते हैं तो आप इनको भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको एक से बढ़कर रेक यहाँ पर wallpaper मिल जाएंगे तो यहाँ पर आपको जो plus का icon देखता है इस पर टेप करना है इस पर टेप करके आप अपने phone की gallery को open कर सकते हैं और वहाँ से अपनी पसंद का photo यहाँ पर add कर सकते हैं और इसको बाद जब भी कोई person आपको call करेगा या आप किसी person को call करेंगे तो आपका वही photo आपकी caller screen पर नजर आएगा जो कि आपने हैंसे set किया हुआ इसके लाब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि default में भी आपको काफी अच्छे अच्छे यहाँ बाल पेपर देखने को मिलते हैं इन में से आप किसी को पर अपनी caller screen पर set कर सकते हैं तो अब इसमें से अगर आपको किसी wallpaper को अपनी caller screen पर set करना है तो आपको उसको select कर ले ना suppose कि जी कि यह love वाला जो है फश्ट वाला इसी को में रखना चाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं download का button देखने को मिलेगा इस download वाले button पर आप टेप करेंगे तो यहाँ पर आपको preview दिखा रहा है कि आपके पास जब call आएगा तो आपकी screen किस तरह की नजर आएगी इसके बाद आपको download का button देखने को मिलता है आपको download कर देना है download करने के बाद आपको यहाँ से permission को allow कर देना है तो यहाँ पर आपका यह wallpaper डाउनलोड होना start हो चुका है यहाँ पर नीची की side देख सकते हैं वारा download हो चुका है और इसके अलावा इसके बाद में आपको set for all का option मिलता है इस पर आप यहाँ पर tape कर देंगे तो आपके जितने भी contact है उन सब पर यह apply हो चुका है आप इसके बाद जब भी कोई आपको call करेगा या आप किसी को call करेगे तो आपकी color skin पर यही वाल बाल पेपर आपको देखने को मिलेगा तो इस तरह से दोस्तों आप अपने android phone में अपनी पसंद का कोई भी बाल पेपर यहाँ पर एड़ कर सकते हैं तो दोस्तों मुझे पुरी उम्मीद है कि आपको process ठीक से समझ में आ गई होगी तो अगर आपको अच्की जनकर अच्छी लगए और वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अगर आपने भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं का तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेलाइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे आनवाले से वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना एकले वीडियो माफ सिफर मुलाकात होगी तब तक के लिए अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए